हे गाइस, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप
Oppo A3x 5G में
ऐप्स को लॉक कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको app lock and hide apps देखने को मिल जाएगा। तो अभी हम ऐप्स को लॉक करने वाले हैं, तो आपको app lock पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको सारी ऐप्स शो हो जाएंगी और सबसे ऊपर ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको app lock का, तो इसको आपको इनेबल कर देना है। जैसे ही गाइज आप इसको इनेबल करेंगे तो यहाँ पर प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए बोलेगा ये। तो प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए गाइज आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको अपना प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पर सेट कर लेना है। तो यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन हो गई है सिक्योरिटी रीजन से, तो आपको प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पर सेट कर लेना है। एक बार अपना प्राइवेसी पासवर्ड डालना है, फिर ये कंफर्म करने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पर आपको कंफर्म में भी वही पासवर्ड डाल लेना है। इसके बाद ये सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट करने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पर अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट कर लेना है और ईमेल भी यहाँ पर ऐड कर लेना है, ताकि अगर फ्यूचर में कभी आप प्राइवेसी पासवर्ड को भूल जाते हैं तो रिकवर करने के काम आएगा। तो यहाँ पर ईमेल को भी ज़रूर ऐड कर लेना है। तो सब कुछ सेट करने के बाद गाइज यहाँ पर ये इनेबल हो जाएगा आपका app lock. यहाँ पर नीचे आपको सारी ऐप्स हो जाएंगी, जिन ऐप्स को भी आप लॉक करना चाहते हैं सिंपली उनको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद गाइज आपको ऊपर थ्री डॉट दिखेंगे, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा अदर अनलॉक मेथड। अगर गाइस आप फिंगरप्रिंट और फेस लॉक भी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइस जब भी आप लॉक ऐप्स को अनलॉक करेंगे तो फिंगरप्रिंट या फेस लॉक से भी कर पाएंगे। तो यहाँ से इनको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद गाइस ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक ऐप वैन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस एग्जिटिंग द ऐप पर आपको क्लिक कर देना है, ताकि जब भी आप लॉक ऐप से एग्जिट करेंगे तो वो दोबारा से लॉक हो जाएगी। और तो इस ऑप्शन को भी आपको ज़रूर इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद गाइस आपकी ऐप्स लॉक हो चुकी हैं। अब वो होम स्क्रीन पर आ जाना है और आपने जिन ऐप्स को भी लॉक किया है उनको ओपन करना है। जैसे कि गाइस मैंने क्रोम को किया था, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये पासवर्ड मांग रहा है, तो यहाँ पर गाइस मैं अपना पासवर्ड दे सकता हूँ और मैंने फेस लॉक और फिंगरप्रिंट भी लगाया हुआ था, तो इनको यूज़ करके भी मैं इस ऐप को ओपन कर सकता हूँ। तो इस तरह से गाइस आप
Oppo A3x 5G में।
ऐप्स को लॉक कर पाएंगे। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना और अगर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग।